शिरी नगर में नेशनल कॉन्फरेंस के अध्यक्ष फारुक अब्दुल्ला नजरबंदी से रिहा होने के एक दिन बाद अपने बेटे और जम्मू कश्मीर के पुर्व मुख्य मंतरी उमर अब्दुल्ला से मिले पिछले साथ महीने में पिता और बेटे की यह पहली मुलाका की रिहाई के बाद फारुक ने उमर से मिलने की इच्छा जाहिर की थी इसके बाद जम्मू कश्मीर प्रशासर ने उनिशिरी नगर के उपजेल में उमर से मिलने की इजाज़त दी दोनों करीब एक घंटे तक साथ रही फारुक के साथ अब्दुल्ला परिवार के अन्य दस्यों की भी उमर से मुलाकात हुई उमर को चार अगस्त की रात को जम्मू कश्मीर से अनुछे 370 हटाने से पहले हिरासत में लिया गया था उन्हें पांच फरवरी से पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत हिरासत में रखा गया है पीडीपी नेता महबूबा मुफ्ती समेत कई नेता अभी भी नजरबंध हैं कॉंगर्स नेता गुलाम नभी आजाद फारुक से मिलने शनिवार को उनके घर पहुँचे गुलाम नभी अगस्त से ही फारुक समेत कश्मीर में नजरबंध सभी नेताओं को रिहा करने की मां केंद्री ग्रही राज्य मंत्री जी किशन रेड़ी ने शनिवार को हैदराबाद में फारुक की रिहाई के बारे में पूछे जाने पर कहा कि हमारी मंच्छा किसी को जेल में रखने की नहीं है लेकिन जम्मू कश्मीर में राज्य को सही ढंग से चलाने के लिए कुछ आज ये शांती के रास्ते पर आगे बढ़ रहा है रिहाई के बाद फारुक ने कहा था कि मेरी अजादी तब तक अधूरी है जब तक उमर अब्दुल्ला महबुबा मुप्ति वह अन्य निताओं की रिहाई नहीं हो चाथी उमीद है कि बारत सरकार अब उन सभी को रिहा क परेगी जिने राजनितिक हिरासत में लिया गया था मैं उन सभी का शुक्रिया करता हूं जिनोंने मेरी रिहाई के लिए दूआएं कि हैं मैं आपका भी मीडिया का बहुत ही शुकुर बजारा हूं कि आपने हर वक्त हमारी आवाज को जागर किया आपके साथ में एक आजाद आज़ी बोल रहा हूं मगर यह आजादी अभी पूरी नहीं है अभी बहुत से हमारे लीडर बन देने हैं उनको छोड़ना बहुत ज़रूरी है मैं कोई भी सियासी बयान बाजी नहीं करता हूं जब तब के सब हमारे लीडर को फेलू में हैं घरू में कैद हैं हमेले होस्टल में बंध हैं उनको रहा नहीं किया जाए ऐसे ही लेटेस को बरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सुच्राइब करें हैं घर्ने वार्ट एंटर्बाइब